हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम लोग जो क्वेश्चंस लेने वाले हैं वो मानव शरीर से जुड़े हुए ज़रूरी तथ्य, यानी मानव शरीर से जुड़े ज़रूरी तथ्य करेंगे। यानी वैसे सारे क्वेश्चन जो मानव शरीर से रिलेटेड होते हैं वो सारे आज हम लोग देखेंगे। जो भी क्वेश्चंस होगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होगा दोस्तों। तो पहला क्वेश्चन हमारा जो है वो ध्यान देंगे। तो पहला क्वेश्चन हमारा कहता है रेड ब्लड सेल्स, लाल रक्त कणिकाएं, यानी रेड ब्लड सेल्स का निर्माण कहाँ होता है दोस्तों? तो रेड ब्लड सेल्स का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। कहाँ होता है? अस्थि मज्जा में होता है। दूसरा क्वेश्चन है कि लाल रक्त कणिका यानी रेड ब्लड सेल्स, लाल रक्त कण का जीवन काल कितने दिन का होता है? तो लाल रक्त का जीवन काल दोस्तों 120 दिन का होता है। लाल रक्त का जीवन काल 120 दिन का होता है। वाइट ब्लड सेल्स यानी लाल यानी सफ़ेद यानी श्वेत रक्त कण का जीवन काल कितने दिन का होता है? एक से चार दिन का होता है। ठीक ना दोस्तों, ध्यान देंगे। श्वेत रक्त कण का जीवन काल एक से चार दिन, लाल रक्त का जीवन काल 120 दिन और लाल रक्त कण अस्थि मज्जा में बनता है। तो अगला क्वेश्चन हम लोग जो करने वाले हैं इसी से रिलेटेड श्वेत रक्त कण का हो गया। अब ध्यान देंगे अगला क्वेश्चन जो हमारा है वो कहता है कि श्वेत रक्त कण वाइट ब्लड सेल्स को कहा जाता है। तो वाइट ब्लड सेल्स को क्या कहा जाता है? वाइट ब्लड सेल्स को ल्यूकोसाइट, क्या कहा जाता है? ल्यूकोसाइट्स कहा जाता है दोस्तों। वाइट ब्लड सेल्स को ल्यूकोसाइट्स कहा जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि लाल रक्त कण को कहा जाता है। देखिएगा वाइट यानी डब्ल्यू बी सी को क्या कहा जाता है? ल्यूकोसाइट। और आर बी सी को क्या कहता है? एरिथ्रोसाइट। क्या कहा जाता है? एरिथ्रोसाइट। क्या कहा जाता है? एरिथ्रोसाइट। ध्यान देंगे, RBC leucocyte, W sorry WBC leucocyte, RBC erythrocyte. RBC को क्या कहा जाता है? एरिथ्रोसाइट। अगला क्वेश्चन हमारा है शरीर का ताप जो होता है, शरीर का ताप नियंत्रक होता है, यानी जो शरीर के ताप को नियंत्रित करता है वो क्या कहलाता है? तो शरीर के ताप को नियंत्रित करने वाले को क्या कहते हैं? शरीर का जो ताप नियंत्रक होता है उसको कहते हैं हाइपोथैलेमस ग्लैंड। यानी हाइपोथैलेमस ग्लैंड जो है वो शरीर के ताप को, शरीर के टेम्परेचर को नियंत्रित करता है, उसे कंट्रोल करता है। क्या नाम है उसका? हाइपोथैलेमस ग्रंथि दोस्तों। अगला क्वेश्चन है कि जो मनुष्य की सर्वदाता यानी यूनिवर्सल डोनर, क्या बोलते हैं उसको? यूनिवर्सल डोनर, यानी जो सर्वदाता होता है, जो यूनिवर्सल डोनर होता है वो कौन सा ब्लड ग्रुप होता है? यूनिवर्सल डोनर कौन होता है? तो ध्यान देंगे यूनिवर्सल डोनर की अगर बात करें दोस्तों तो यूनिवर्सल डोनर जो हमारा होता है वो ब्लड ग्रुप ओ होता है।
ओ में भी दो ग्रुप होते हैं दोस्तों, ओ पॉजिटिव और O negative. O positive generally सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला ब्लड ग्रुप है, ज़्यादा लोगों को मिलेगा। और ओ निगेटिव बहुत ही रेयर ग्रुप है दोस्तों, बहुत ही रेयर ग्रुप है ओ निगेटिव, ठीक ना। अगला क्वेश्चन हमारा है कि मनुष्य सर्वग्राही, सर्वग्राही मतलब सभी रक्त समूह को वो ले सकता है, यूनिवर्सल रिसिप्टर, ये दे सकता है, ये ले सकता है। तो ओ है देने वाला और ए बी है लेने वाला, ए बी क्या है, लेने वाला, ठीक ना दोस्तों। अगला हमारा जो क्वेश्चन है वो है कि रक्तचाप मापने के यंत्र को कहा जाता है। रक्तचाप मापने के यंत्र को कहा जाता है स्फिग्मोमैनोमीटर। क्या कहा जाता है? स्फिग्मोमैनोमीटर। ब्लड प्रेशर की जो मशीन होती है उस मशीन का नाम है स्फिग्मोमैनोमीटर, स्फिग्मोमैनोमीटर दोस्तों। अगला क्वेश्चन है ब्लड bank किसे कहा जाता है? तो स्प्लीन यानी प्लीहा को ब्लड bank कहा जाता है। ध्यान रखेंगे दोस्तों, स्प्लीन यानी प्लीहा को ब्लड bank कहा जाता है। ब्लड bank किसे कहा जाता है? स्प्लीन या प्लीहा को कहा जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि भोजन का पाचन प्रारंभ होता है, यानी भोजन का जो पाचन की क्रिया होती है वो कहाँ से शुरू होती है? तो दोस्तों भोजन के पाचन की क्रिया मुख से ही आरंभ हो जाती है। मुख में ही जो एंजाइम वगैरह है, लार जो है वो भोजन में मिलता है और उसे चिपचिपा बनाता है, जो कि नली से होकर के आसानी से हमारे पेट तक जाता है। यानी भोजन का पाचन हमारा कहाँ से शुरू हो जाता है? मुख से ही शुरू हो जाता है। पचे हुए भोजन का अवशोषण, यानी पचा हुआ जो भोजन है उसमें जो पोषक तत्व है उस पोषक तत्व का अवशोषण कहाँ पर होता है? तो ये पोषक तत्व का जो अवशोषण होगा दोस्तों वो हमारा स्मॉल इंटेस्टाइन यानी छोटी आंत में होता है। कहाँ होता है दोस्तों? छोटी आंत में होता है, ठीक ना, ध्यान रखेंगे कहाँ होता है? छोटी आंत में होता है। अगला क्वेश्चन कहता है पीत यानी बाइल जो स्रावित होती है वहाँ कहाँ से स्रावित होती है? तो पीत का जो स्रवण होता है, पीत जो निकलती है वो हमारे लीवर के द्वारा निकलती है, ठीक ना। छोटे छोटे क्वेश्चन है, बस इंपॉर्टेंट है, एक दो बार आप इसे ध्यान से देख लोगे तो चीज़ें खुद ब खुद माइंड में आती जाएगी। तो प्लीज़ इसे रिपीट करें, बार बार रिवीजन करें। रिवीजन बहुत ज़रूरी है दोस्तों, रिवीजन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। किसी भी स्टूडेंट का ये सबसे पावरफुल हथियार है। अगर ये आपके पास है तो कोई भी चीज़ आपसे बड़ा नहीं है, हर चीज़ पर आप पकड़ बना सकते हैं, ये होना चाहिए दोस्तों, ठीक ना। अगला क्वेश्चन है पीत का स्राव कहाँ होता है? लीवर से होता है। विटामिन ए संचित कहाँ होता है? तो विटामिन ए यकृत में संचित होता है। यकृत को हिंदी इंग्लिश में लीवर बोला जाता है। यानी पीत का स्रवण भी लीवर से होता है और विटामिन ए भी वहीं संचित होती है। और लार्जेस्ट ग्लैंड यानी सबसे बड़ी ग्रंथि भी हमारी लीवर ही है, यकृत ही होती है। और सबसे छोटी ग्रंथि स्मॉल ग्लैंड यानी जिसे हम लोग मास्टर ग्रंथि कहते हैं, जिसे क्या कहते हैं? मास्टर ग्रंथि कहते हैं, उसका नाम है पिट्यूटरी ग्लैंड। क्या है? Pituitary gland.
अगला क्वेश्चन हमारा जो है दोस्तों, मनुष्य में पसलियों की संख्या कितनी होती है? देखिए पसलियों की अगर संख्या पूछेगा तो 24 होता है। कितना होता है? 24 होता है। जोड़ा में पूछेगा तो 24 का कई जोड़ा के बराबर है? 12 पेयर के बराबर है। अगर जोड़ा में पूछे तो 12 पेयर और संख्या में पूछे तो 24। तो हमारा जोड़ी में दिया गया है 12 जोड़ी कह लीजिए या 24 संख्या कह लीजिए। शरीर में हड्डियों की कुल संख्या 206 होता है। मांसपेशियों की संख्या छः सौ उनचालीस होती है दोस्तों। हड्डियों की संख्या कुल होती है 206, मांसपेशियों की संख्या छः सौ उनचालीस होती है, ठीक ना। अगला हमारा क्वेश्चन है कि लार में पाया जाने वाला, लार में पाया जाने वाला एंजाइम होता है टाइलिन। अभी हमने बताया था कि लार जो है वो सलाइवा जिसको बोलते हैं, उसमें जो एंजाइम होते हैं वो टाइलिन होते हैं, माल्टोज होते हैं, वो सारे उसमें मिलते हैं टाइलिन। लिंग निर्धारण कहाँ होता है दोस्तों? लिंग निर्धारण यानी पुरुष महिला को बेटा होगा या बेटी, यानी मेल होगा या फीमेल, इस बात का पूरी तरह से डिपेंडेंट हमारे पुरुष होते हैं। महिलाओं को इसके लिए दोष देना सरासर गलत है, क्योंकि पुल्लिंग का जो निर्धारण होता है वो पुरुष के क्रोमोसोम पर होता है, ना कि महिलाओं के क्रोमोसोम पर, ठीक ना। अगला क्वेश्चन हमारा जो है वो है, मनुष्य के हृदय में होते हैं चार कोष्ठीय होते हैं दोस्तों। अगर मनुष्य का हृदय आप बनाइएगा तो ऐसे करके बनता है, ठीक ना, और यहाँ एक कोष्ठ, दो कोष्ठ, तीन कोष्ठ और चार कोष्ठ, ये मनुष्य के हृदय की रचना होती है जिसमें चार कोष्ठ होती है। अगला क्वेश्चन अगर हम लोग देखें दोस्तों, तो अगला क्वेश्चन हमारा है कि शरीर में गुणसूत्रों की संख्या पाई जाती है तो 46 है, 23 पेयर होता है और 46 गुणसूत्र होते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा जो है दोस्तों वो कहता है शरीर का सबसे, शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन है? शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन है? तो शरीर का सबसे बड़ा अंग है जो पूरे शरीर में फैला हुआ है वो हमारा स्किन है, त्वचा है दोस्तों, ठीक ना। और सबसे बड़ी कोशिका तंत्रिका तंत्र, बड़ी कोशिका तंत्रिका तंत्र, बड़ा अंग त्वचा, ठीक ना। बड़ा अंग बोले त्वचा बोलेंगे, बड़ी कोशिका बोले तंत्रिका तंत्र बोलेंगे। एमिनो अम्ल की संख्या 22 होती है। शरीर में एमिनो अम्ल की संख्या कितनी होती है? 22 होती है। अब ध्यान देना है अगला जो हमारा क्वेश्चन है दोस्तों कि शरीर में प्रतिदिन जो यूरिन बनता है, मूत्र जो बनता है, शरीर में प्रतिदिन जो मूत्र का निर्माण होता है वो कितना होता है दोस्तों? तो शरीर में जो प्रतिदिन मूत्र बनता है वो डेढ़ लीटर बनता है। कितना बनता है? डेढ़ लीटर। और जो मूत्र में दुर्गंध होती है, मूत्र का जो दुर्गंध का कारण होता है वो यूरिया होती है, यूरिया होती है।
यूरिया का अगर कोई फार्मूला कभी पूछे तो C O N H two C O, urea का जो हमारा फार्मूला होता है C O N H two C O होता है, ठीक ना। अगला क्वेश्चन है, मानव मूत्र का पीएच मान क्या होता है? तो मानव मूत्र का पीएच मान सिक्स होता है। कितना होता है? सिक्स होता है, ठीक ना। अगला अगर हम ध्यान दें दोस्तों कि शरीर का तापमान, देखिए शरीर का तापमान जो होता है वो तीन फॉर्मेट में जनरली एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक तो फ़ारेनहाइट में पूछेगा जो 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, डिग्री में पूछा जाता है तो 36 पॉइंट समथिंग होता है जिसे 37 डिग्री भी हम लोग बोलते हैं, और केल्विन में 310 केल्विन होता है, ठीक ना। डिग्री में पूछे, डिग्री सेल्सियस में 36 पॉइंट समथिंग उसे 37 हम बोलते हैं, फ़ारेनहाइट में 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट और केल्विन में होता है 310 केल्विन, ठीक ना। 310 केल्विन, 37 डिग्री सेंटीग्रेड और 98.6 फ़ारेनहाइट। अगला क्वेश्चन है, मानव में टीबिया नामक हड्डी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है दोस्तों। टीबिया जो होता है पैरों में हड्डी, पैरों की हड्डी है, टीबिया नामक हड्डी जो है वो पैरों में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, दांत एवं हड्डियों की संरचना के आवश्यक तत्व, तो वो कैल्शियम और फास्फोरस है दोस्तों। दांत के संरचना में हड्डी जो हड्डी हमारा है या दांत है उसमें कैल्शियम और फास्फोरस मुख्य रूप से है, ठीक ना। अगला है ब्लड क्लॉट से, ब्लड क्लॉट में सहायता कौन प्रदान करता है? रक्त को थक्का जमने में प्लेटलेट्स, रक्त को थक्का जमने में प्लेटलेट्स की बहुत अहमियत होती है और रक्त का जो थक्का बनता है वो प्लेटलेट्स की सहायता से ही बनता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मस्तिष्क तथा सिर के अध्ययन से संबंधित, बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको बोलते हैं फ्रेनोलॉजी। ब्रेन होता है तो ब्रेन को आप फ्रेन में याद रखिए तो फ्रेनोलॉजी क्या होता है? फ्रेनोलॉजी यानी मस्तिष्क तथा सिर के अध्ययन से संबंधित क्या है? फ्रेनोलॉजी। श्वसन के दौरान सर्वाधिक मात्रा में ली गई गैस होती है। सीधा सा बात है, अगर वातावरण में जो सबसे ज़्यादा मात्रा में गैस मौजूद रहेगा उसी को हम श्वसन में सबसे ज़्यादा लेंगे, तो सबसे ज़्यादा किसका? अठहत्तर। कोई पूछ देगा कि श्वसन के दौरान सर्वाधिक मात्रा में ली गई गैस का प्रतिशत कितना है, तो इसका प्रतिशत वातावरण में अठहत्तर है, तो मिक्सचर अठहत्तर परसेंट का है तो वो भी अठहत्तर परसेंट जाएगा, ऑक्सीजन इक्कीस परसेंट है तो इक्कीस परसेंट ही जाएगा, तो सबसे ज़्यादा मात्रा में हमारा नाइट्रोजन लिया जाता है। अगला, जीवित जीवाश्म, जीवित जीवाश्म कौन होता है? साइकस। याद रखिएगा साइकस एक जीवित जीवाश्म है दोस्तों। अगला क्वेश्चन अगर हम लोग लें कि मिनी माता रोग किसके कारण दो होता है, तो मिनी माता रोग मिनी माता रोग किसके कारण होता है दोस्तों? तो मिनी माता रोग जो होता है वो जल में मरकरी के प्रदूषण से हो जाता है, यानी मरकरी का मतलब एच जी पारा, ठीक ना। मरकरी के प्रदूषण से, यानी जल में अगर ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में मरकरी मिल जाएगी तो मिनी माता रोग हो जाएगा, तो मिनी माता रोग एच जी के कमी से प्रदूषण से होता है।
मानव त्वचा का अध्ययन डर्मेटोलॉजी, डर्मेटोलॉजी मानव त्वचा का अध्ययन कहलाता है डर्मेटोलॉजी कहलाता है दोस्तों। कीड़ों का अध्ययन एंटोमोलॉजी, कीड़ों के अध्ययन को क्या कहते हैं? एंटोमोलॉजी। पीत किस अंग के द्वारा पैदा किया जाता है? वाइल यानी पीत किस अंग के द्वारा पैदा किया जाता है? लीवर, यकृत के द्वारा पीत को पैदा किया जाता है दोस्तों। दोस्तों क्वेश्चंस को रिपीट करें बार बार, रिवीजन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, रिवीजन अगर नहीं करेंगे तो दिक्कत हो जाएगा, इसलिए रिवीजन करते रहें। अगला क्वेश्चन, मानव शरीर में रुधिर bank, मानव शरीर में रुधिर bank का कार्य कौन करता है? तिल्ली। रुधिर bank का काम, ब्लड bank का काम क्या करती है? तिल्ली करती है, यानी तिल्ली में ब्लड bank कहा जाता है। शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या होता है? तो शरीर में हीमोग्लोबिन एक ही काम करता है दोस्तों, वह है ऑक्सीजन का परिवहन, यानी ऑक्सीजन को लाना और ले जाना है। हीमोग्लोबिन का काम है शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन, ठीक ना। अगला कहता है हीमोग्लोबिन में क्या होता है? तो लोहा होता है, फेरस, एफ ई। हीमोग्लोबिन में क्या होता है? लोहा होता है। मानव शरीर में अगर लोहे की कमी कह रहा है मतलब आपके पास ब्लड नहीं है, ब्लड की कमी मानी जाती है। मानव शरीर में खून किसकी उपस्थिति का कारण नहीं जमता है? तो हिपेरिन। ये सारे क्वेश्चंस बराबर आपको पूछे जाएंगे। मानव शरीर में खून किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता है, यानी शरीर के अंदर जो हमारा खून है वो जमता नहीं है, तो चूंकि शरीर में हिपेरिन उपस्थित होता है जिसके कारण नहीं जमता है। अगला क्वेश्चन है, रुधिर के प्लाज्मा में किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? रुधिर के प्लाज्मा में किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? तो लिम्फोसाइट है। किसके द्वारा होती है दोस्तों? लिम्फोसाइट। एंटीबॉडी का निर्माण किसके द्वारा होता है? एंटीबॉडी रुधिर के प्लाज्मा में एंटीबॉडी किसके द्वारा निर्मित होती है? तो लिम्फोसाइट। किसके द्वारा? लिम्फोसाइट के द्वारा होती है, ठीक ना। अगला क्वेश्चन हमारा है, लाल रक्त कणिकाओं का शमशान किसे कहा जाता है दोस्तों? लाल रक्त कणिकाओं का शमशान किसे कहा जाता है? तो लाल रक्त कणिकाओं का शमशान किसे कहा जाता है? प्लीहा को कहा जाता है। लाल रक्त कणिकाओं का शमशान प्लीहा को कहा जाता है दोस्तों, ध्यान रखेंगे। लाल रक्त कणिकाओं का शमशान प्लीहा को कहा जाता है, ठीक ना। किसे कहा जाता है? प्लीहा को कहा जाता है। आरबीसी का शमशान, कब्र का। क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? तो पायरुविक अम्ल का। क्रेब्स चक्र में पायरुविक अम्ल का संश्लेषण होता है। किसका संश्लेषण होता है? क्रेब्स चक्र में पायरुविक अम्ल का संश्लेषण होता है। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? तो लीवर में होता है।
रक्त की अशुद्धि किस अंग में जाकर छनती है? तो किडनी में जाकर छनती है, यानी वृक्क में जाकर छनती है। रक्त को जो साफ करता है वो किडनी साफ करता है, वृक्क साफ करता है। श्वसन की क्रिया कहाँ संपन्न होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होती है। श्वसन की क्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होती है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, इतने ही क्वेश्चन है दोस्तों। तो प्लीज़ दोस्तों, अगर हमारा, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक कर दें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, जय भारत दोस्तों।